नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पे। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि CBC रिपोर्ट को कैसे पढ़ा जाए, कैसे समझा जाए। तो CBC यानी कि Complete Blood Count test, ये टेस्ट के बारे में हम अपने पहले के वीडियो में अच्छे से डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो इस वीडियो में हम सिर्फ इतना समझेंगे कि इस रिपोर्ट को, जो लैब का रिपोर्ट आता है CBC टेस्ट को, उसको कैसे देखा जाए और उसको कैसे समझा जाए, उसके क्या-क्या पैरामीटर्स वहाँ पे जांचे जाते हैं, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी अपडेट मिस ना हो और मैं आप तक ऐसे ही अलग-अलग मेडिकल टेस्ट और इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी जानकारियाँ पहुँचाती रहूँ। तो शुरू करते हैं, थोड़ा सा जान लेते हैं CBC टेस्ट क्या होता है। तो CBC यानी कि Complete Blood Count test, ये टेस्ट एक बेसिक रूटीन इन्वेस्टिगेशन के तौर पे कराया जाता है। इसके द्वारा खून से जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियाँ प्राप्त की जाती हैं और इसके द्वारा कई सारी बीमारियों के बारे में पता लगाया जाता है। इसको बेसिक रूटीन हेल्थ इन्वेस्टिगेशन के तौर पे भी कराया जाता है, प्रेगनेंसी के दौरान करवाया जाता है और कई सारे और चीज़ें जब डॉक्टर सस्पेक्ट करते हैं तो ये टेस्ट करवाने की सलाह देते हैं। इसमें ब्लड और उससे जुड़े कई सारे पैरामीटर्स की वैल्यूज़ को जांचा जाता है। आप आम भाषा में समझे तो खून की कमी यानी कि अनीमिया, उसको जांचने के लिए भी यही टेस्ट किया जाता है। बोन मैरो से रिलेटेड कोई दिक्कत है या फिर हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कैसी है, हमारे शरीर में कोई इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, इन सब चीज़ों को जांचने के लिए ये टेस्ट ज़रूर करवाया जाता है। पहला पैरामीटर है हेमोग्लोबिन। हेमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन होता है जो कि ऑक्सीजन को कैरी करता है। तो इसकी जो नॉर्मल वैल्यू हम test report में देखते हैं वो दी हुई है तेरह से सत्रह ग्राम पर डीएल, मतलब, और इसका जो वैल्यू होता है महिला और पुरुषों में थोड़ा सा डिफर करता है। हम आते हैं अपनी दूसरी वैल्यू पे, आरबीसी काउंट, जो कि 4.50 टू 5.50 मिलियंस पर क्यूबिक मिलीमीटर दिया हुआ है। मतलब ये जो रेंज मैंने आपको बताया इसी के बीच में नॉर्मल वैल्यू होनी चाहिए, इससे कम या ज़्यादा आरबीसी काउंट को ऑल्टर करता है। हमारा नेक्स्ट जो पैरामीटर है पीसीवी यानी कि पैक्ड सेल वॉल्यूम, ये एक परसेंटेज वैल्यू है जो कि 40 से 50 परसेंट के बीच में ही होनी चाहिए। फिर है एमसीवी जो कि 80 से 100 फेमटोलीटर के बीच में होनी चाहिए। नेक्स्ट पैरामीटर है एमसीएच जो कि 27 टू 32 पिकोग्राम के बीच में होना चाहिए। इससे आगे या पीछे इसके वैल्यू को ऑल्टर्ड दिखाता है। फिर है एमसीएचसी जो कि 32 टू 35 ग्राम पर डीएल नॉर्मल वैल्यू है, इसका जो रेंज है ये है। नेक्स्ट है हमारा red cell distribution width RDW, इसकी जो नॉर्मल वैल्यू का रेंज होता है वो है 11.50 टू 14.50 परसेंट। आप थोड़ा सा जान लेते हैं जो मैंने अभी आपको बताया एमसीवी, एमसीएच या फिर एमसीएचसी का मीनिंग क्या होता है। जैसे कि एमसीवी है मीन कार्पसल वॉल्यूम या फिर एमसीएच है मीन कार्पस्कुलर हेमोग्लोबिन, ये सारे वो वैल्यूज़ होते हैं जिसमें कि हम आरबीसी और हेमोग्लोबिन के कॉन्सेंट्रेशन को और उनके साइज़ को, इन सब चीज़ों को मेजर करते हैं। वैसे ही हमारा रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विथ है, उसमें हम जो रेड सेल है उसकी जो वेरिएशन है साइज़ का वो मेजर करते हैं। तो ये सारी अलग अलग वैल्यूज़ होती हैं जो मैंने अभी आपको बताया। तो इन सबको भी अनीमिया के केस में जांचा जाता है और उससे जो रिजल्ट होता है इंटरप्रेट किया जाता है, इसका जो वैल्यू होता है वो देखने के बाद। फिर आता है टोटल ल्यूकोसाइट काउंट जो कि 4.00 टू 10.00 थाउजेंड पर क्यूबिक मिलीमीटर होना चाहिए। ये होता है ल्यूकोसाइट मतलब कि W B C white blood cells. ये वो सेल्स होते हैं जो हमारे शरीर में हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं और हमारे शरीर में होने वाले इम्यूनिटी के लिए जिम्मेदार होते हैं। हमारे शरीर में अलग अलग इन्फेक्शन से लड़ने के लिए यही सेल जिम्मेदार होते हैं, यही सेल हमारी मदद करते हैं कई सारे रोगों से बचाने में। अभी मैंने आपको बताया था टोटल ल्यूकोसाइट काउंट। अब हम देखते हैं डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट। इसके बारे में भी मैंने अपने पहले के वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया है। जो ल्यूकोसाइट काउंट है उसको फर्दर और कई कंपोनेंट्स में और डिवाइड किया गया है। अलग अलग इन्फेक्शंस में, अलग अलग कंडीशंस में कई बारी टोटल ल्यूकोसाइट काउंट मतलब कि जितने पूरे डब्ल्यूबीसी हैं उनको जांचा जाता है और कई बारी उनके जो पांच कंपोनेंट्स हैं उनको, उनकी वैल्यूज़ को अलग अलग करके भी देखा जाता है और उससे जांचा जाता है, समझा जाता है कि क्या बीमारी है या फिर क्या इन्फेक्शन है। और ये सारी जो वैल्यूज़ हैं सारी परसेंटेज वैल्यूज़ हैं। सबसे पहले आता है सेगमेंटेड न्यूट्रोफिल्स जो कि 40 टू 80 परसेंट होता है। नेक्स्ट है लिम्फोसाइट्स जो कि 20 टू 40 परसेंट के बीच में होता है। मोनोसाइट्स जो कि 2 टू 10 परसेंट के बीच में होता है। इओसिनोफिल जो कि 1 टू 6 परसेंट के बीच में होता है। बेसोफिल्स जो कि लेस देन 2 परसेंट की रेंज में होता है। ये सारी वैल्यूज़ को देखा जाता है। जो नॉर्मल रेंजेस होते हैं, ये मैंने आपको जो रेंजेस बताए हैं ये रेफरेंस रेंजेस हैं। जो नॉर्मल वैल्यूज़ आती हैं इन रेफरेंस रेंज के बीच की आती हैं और अगर उससे कम या ज़्यादा आती हैं तो कहीं ना कहीं शरीर में किसी ना किसी दिक्कत की तरफ इंडिकेट करती हैं। अच्छा, ये जो सारे मैंने आपको वैल्यूज़ बताए ये लैब टू लैब ये सारी वैल्यूज़ वेरी करती हैं। मतलब कि जो मैंने आपको रेफरेंस रेंजेस बताए हैं वो एक एक लैब में थोड़ा सा कम और दूसरे लैब में थोड़ा सा ज़्यादा आ सकता है, तो उसमें कोई चिंता का विषय नहीं है। तो ये लैब टू लैब ये रेंजेस जो होते हैं वेरी करते हैं। और ये जो सारे टेस्ट होते हैं बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, तो हमेशा मैं सजेस्ट करती हूँ कि सारे टेस्ट जो होते हैं मेडिकल टेस्ट, इन्वेस्टिगेशंस, इनको एक अच्छे लैब से, रिलायबल लैब से कराना चाहिए। तो अगर आपको भी किसी ऐसे लैब के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारी टीम ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक ऐसे लैब का लिंक दिया है जिसकी आप मदद ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको इससे ज़रूर मदद मिलेगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।